Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं rolta india के बारे में। ये स्टॉक मेरे पास काफ़ी टाइम से काफ़ी पुराना स्टॉक है और इसमें मेरे रिटर्न्स क्या चल रहे हैं ये मैं आपको दिखाऊंगा और साथ में यहाँ पर इसके फंडामेंटल चीज़ें भी देखेंगे कि ये कंपनी का बिजनेस किस तरीके का है, सेल्स किस तरीके के है, सारी चीज़ें हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो वीडियो एंड तक देखो और वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। तो ये इन्वेस्टमेंट के हिसाब से स्टॉक कैसा है, पेनी स्टॉक सुनते ही लोगों का लोगों में लालच आ जाती है, उनको लगता है कि कब खरीद लूँ ये स्टॉक और झट से अमीर बन जाऊँ, तो उसलिए बहुत सारे लोग खरीदते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लगाते हैं, ठीक है। तो ये स्टॉक के अंदर मेरी इन्वेस्टमेंट कितनी है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले दिखा देता हूँ कि ये कंपनी का बिजनेस क्या है। तो कंपनी यहाँ पर देख सकते हो ये IT के अंदर आती है, यहाँ पर ये इनके बिजनेस है, यहाँ पर देख सकते हो। तो ये IT के रिलेटेड ये काम करती है और यहाँ पर ये इनके ऐप्स भी है, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट सेक्टर के लिए भी काम किया है इन्होंने, काफ़ी अच्छा यहाँ पर इसका बैकग्राउंड रहा है, ठीक है। यानी ये अभी करती है या अभी इसका इनके पास प्रोजेक्ट है ये हमको यहाँ पर डेटा नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पर जो भी इसने काम किए हैं, किस तरीके का ये पहले बिजनेस किया है इसने, ठीक है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको वेबसाइट पे मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसका कंपनी का बिजनेस है, IT solution provide करना। तो ये कंपनी यहाँ पर कितना कमा लेती है ये बिजनेस से, अभी इसके सेल कैसे है और अभी इसका भाव कैसा है ये हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर ये इसका स्क्रीनर पे डेटा मैंने ओपन किया है और यहाँ पर देख सकते हो ये 1989 से कंपनी है rolta india और 48 करोड़ का इसका मार्केट कैपिटल है, ठीक है। तो काफ़ी कम है, 50 करोड़ से भी कम है थोड़ा, और यहाँ पर काफ़ी छोटी कंपनी है। और अगर देखेंगे इसका लो जो है 2.73 का है और हाई रहा है 6.9 का, और बुक वैल्यू माइनस में है, यानी इसके बैलेंस शीट काफ़ी ख़राब है, ईपीएस माइनस है, आरओसी माइनस है, यानी कंपनी का बिजनेस यहाँ से ही समझ में आ जाता है। ये ही चीज़ देख लिया तो हमको सारी डिटेल समझ में आ जाती है कि कंपनी में कुछ खास चीज़ है नहीं, ठीक है। इसके फंडामेंटल काफ़ी ख़राब है, यही चीज़ हमको बता देती है। ये ओवरव्यू जो है इसमें ही सारी चीज़ें आ जाती है, लेकिन फिर भी अगर डिटेल में देखना हो तो हम यहाँ से देख सकते हैं। एक साल में गिरावट ये स्टॉक में देखने मिली है, तीन साल में भी अप डाउन देखने मिला है। देखो डाउन से अप गया था यहाँ पर ये, नौ तक गया था, फिर नौ से फिर से नीचे आया है, ठीक है। और यहाँ पर ये पाँच साल में अगर देखेंगे तो काफ़ी ये आ, कौन सा भाव था यहाँ पर देख लो, सेवेंटी वन का भाव था दो हज़ार अठारह के टाइम पे, वहाँ से ये काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है। तो पाँच साल के इन्वेस्टर का काफ़ी बुरा हाल हुआ है और यहाँ पर दस साल वालों का भी काफ़ी बुरा हाल हुआ है। दस साल पहले तो काफ़ी वन नाइन्टी के भाव पे एक टाइम पे था ये शेयर, और उससे भी पहले अगर देखेंगे तो ये स्टॉक का प्राइस था 372 के ऊपर का भाव था। तो यानी देख लो ये 2007 की बात है, यानी कंपनी ने काफ़ी इन्वेस्टर का लॉस कराया है, जो इसमें फंसे रहेंगे, जो अटके रहेंगे, आज उनके पैसे का पूरी बर्बादी हो चुकी है, ठीक है। तो ये होता है पेनी स्टॉक, और ये पेनी स्टॉक बना है, पहले पेनी स्टॉक नहीं होता है, पहले काफ़ी अच्छी कंपनी होती है, आईटी कंपनी होती है, लेकिन कुछ भी उसमें देखो कोई सोचता है कि कंपनी इतना अच्छा ग्रो कर रही है, इतने अच्छे रिटर्न्स दे रही है, ठीक है। तो एक टाइम पे ये 43 का शेयर अगर यहाँ पर जाता है तो लोगों में कॉन्फिडेंस आ जाता है कि ये स्टॉक इतना अच्छा है कि हमको आगे भी ऐसे ही रिटर्न देगा, तो थोड़ी गिरावट हो जाती है तो लोग उसको खरीद लेते हैं। लेकिन बाकी भी चीज़ें देखनी चाहिए, गिरा क्यों है, रीज़न क्या है, सेल खराब चल रहा है, क्या कुछ प्रॉब्लम में फंसी है कंपनी, तो ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। नहीं है पता और आप फिर भी उसके अंदर रुके हो या उसमें बहुत ज़्यादा पैसा डाल के बैठे हो तो आज नहीं तो कल वो ज़ीरो हो ही जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल देखो, लेकिन ये इसकी गिरावट के बाद इतना तुरंत इम्पैक्ट नहीं आते, कंपनी तुरंत नहीं बंद बंद हो जाती। यहाँ पर देख लो 2007 से अभी तक, यानी कंपनी देख लो लगातार यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर देखा जाए तो लगभग लगभग पंद्रह साल से ऊपर, ठीक है। तो पंद्रह साल से ऊपर ये कंपनी अभी भी मार्केट में टिकी है, जब से ये गिरावट देखने मिल रहा है तब से, ठीक है। और यहाँ पर अगर देखेंगे तो नेगेटिव चीज़ें कंपनी में ज़्यादा, एक भी पॉजिटिव चीज़ यहाँ पर नज़र नहीं आएगी आपको। और अगर हम देखेंगे पीयर कंपैरिजन में ये बड़ी बड़ी कंपनियों से टक्कर ले रही है। देखो कंपटीशन कहीं पर भी है नहीं, यहाँ पर कर भी नहीं सकती, क्योंकि यहाँ पर देखो केपीआईटी टेक्नोलॉजी है और ये एम्फेसिस है, टाटा ई एल एक्सा है, तो ये इतनी सारी कंपनी, एल एन टी टेक्नोलॉजी है, इतनी बड़ी बड़ी कंपनियों के साथ ये कंपनी कैसे स्टैंड कर पाएगी, ठीक है। तो ये काफ़ी बड़ी बात होती है। और मार्केट में ऑलरेडी काफ़ी कंपनी आईटी सेक्टर में घुस रही है, जिसकी वजह से कंपटीशन और ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। तो फिलहाल ये कंपनी और ऑलरेडी आज के टाइम में आईटी का काफ़ी बुरा हाल चल रहा है, ये तो आपको कानों में पड़ गया होगा, ये खबर तो आई होगी कि काफ़ी आईटी कंपनियां उनके एम्प्लॉयज़ को निकालती जा रही है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ले ऑफ हो रहा है, लोगों को निकाला जा रहा है जॉब से। और बाहर की कंपनी, विदेशी कंपनियां हो या इंडियन कंपनी हो, आईटी कंपनी, आईटी सेक्टर से काफ़ी लोगों का नुकसान हो रहा है, इन्वेस्टर का भी काफ़ी नुकसान हो रहा है, शेयर्स भी काफ़ी डाउन चल रहे हैं। अगर इसमें से कोई भी स्टॉक का मैं यहाँ पर ओपन कर लूँ तो आईटी कंपनीज काफ़ी ज़्यादा लॉस में है। चलो टाटा ई एल एक्स हम अगर देखते हैं तो उसका हाल देख सकते हो, एक साल के अंदर ये गिरावट में हमको नजर आएगी। यहाँ पर ये जो टॉप था वहां से 10,600 से यहाँ पर ये कंपनी देखो 6,600 यानी लगभग ये 40% तक तो ये गिर चुकी है। तो बड़ी बड़ी कंपनियों का लॉस यहाँ पर हुआ है। तो यहाँ पर एक KPIT टेक यहाँ पर थोड़ा सा अच्छा चल रहा है ये कंपनी, लेकिन बाकी जो कंपनीज है मोस्ट ऑफ IT companies काफ़ी खराब चल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जस्ट मैं इंफॉर्मेशन देने के लिए आपको बता रहा हूँ। और अगर हम देखेंगे तो देखो क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करेंगे तो क्वार्टरली रिजल्ट्स में यहाँ पर सेल्स जो है कंपनी के तो लगातार यहाँ पर देख सकते हो गिरावट हमको नजर आ रही है। एक टाइम पे 389 करोड़ का सेल था, 389 करोड़ से ये कंपनी के सेल देखो लगातार यहाँ पर थोड़े बढ़ते जा रहे थे स्टार्टिंग में, लेकिन उसके बाद यहाँ पर जैसे लॉकडाउन लगा उसके बाद तो कंपनी का थोड़ा बुरा हाल होना चालू हुआ। वहां से देख सकते हो कंपनी यहाँ पर सर्वाइव नहीं कर रही है, सेल्स अच्छे नहीं हमको नजर आ रहे हैं, तो यानी काफी बुरा हाल हुआ है। तो कोई ना कोई एक वजह होती है जिसकी वजह से कंपनी का बुरा हाल होता है। तो यहाँ पर ये तो हमको देखने मिला। और साथ में यहाँ पर कंपनी के एक्सपेंसेस ज्यादा बढ़ गए। खर्चा कभी भी लिमिट में होना चाहिए, खर्चे अगर बढ़ जाते हैं तो कोई भी कंपनी हो या इंसान हो बर्बाद हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये देख सकते हो। और अगर हम यहाँ पर इसके ब्याज देखेंगे कितना कंपनी ब्याज चुकाती है, देखो कंपनी को इंटरेस्ट ही क्वार्टरली यानी ये 3 महीने में 214 करोड़ का तो यहाँ पर कंपनी को ब्याज चुकाना पड़ रहा है, इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है। तो ऑलरेडी कमाई कम है और खर्चे ज़्यादा हो गए हैं और ये एक नुकसान है। तो कंपनी ऑलरेडी इस वजह से काफ़ी लॉस में चल रही है। और प्रॉफिट एंड लॉस की बात करेंगे तो देखो 1800 करोड़ का 2011 के टाइम पे कंपनी का सेल हुआ करता था, वहां से कंपनी देखो 3800 तक पहुंची थी 2016 तक। फिर वहां से थोड़े थोड़े सेल्स गिरावट हमको देखने मिली। अभी के टाइम पे देखो मार्च 2022 में 29 करोड़ का कंपनी ने सेल किया है, यानी कंपनी का सेल काफी ज्यादा घट चुका है। और अगर एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो देखो एक्सपेंसेस भी उसी मुकाबले बढ़ते जा रहे हैं और कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन तो काफी कम हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मार्च 2022 में तो सेल्स इतने कम है लेकिन एक्सपेंसेस ज्यादा हो गए, खर्चे ज्यादा हो गए, तो कंपनी को सर्वाइव करना काफी डिफिकल्ट हो जाता है। और यहाँ पर अगर देखोगे कंपनी का नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट यहाँ पर काफी ज्यादा माइनस में नजर आ रहा है, यानी लॉस में नजर आ रहा है, ठीक है। तो और यहाँ पर एक्स्ट्रा भी यहाँ पर लॉस कर रही है कंपनी, ये जो अदर इनकम है वहां पर भी लॉस कर रही है। अदर इनकम में बहुत कुछ भी चीजें हो सकती है जहां पर कंपनी ने इन्वेस्ट किया हो या कोई चीज बेच के इसको लॉस हुआ हो, तो यहाँ पर एक्सेप्शनल आइटम्स उसमें यहाँ पर लॉस बता रहा है। तो ये सारे लॉसेस के वजह से कंपनी के शेयर प्राइस तो गिरते ही है और इन्वेस्टर का इसी वजह से नुकसान होता है, ठीक है। तो ये था इसके बारे में इसके फंडामेंटल। और यहाँ पर देख सकते हो इसके CAGR से कुछ एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकती है। 10 साल देखो, 5 साल देखो, हर हर साल जिसने भी इन्वेस्ट किया वो लॉस में ही है, ठीक है। और बैलेंस शीट की बात करेंगे तो बैलेंस शीट में देख सकते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट मैं समझता हूँ कि कंपनी पे कर्जा कितना है। लोन ज़्यादा हो तो वो कंपनी रिस्की हो जाती है और इनकम कितनी है, ये दो चीज़ें ज़्यादा मैं प्रीफर करता हूँ, देखता हूँ किसी भी कंपनी के बारे में। तो फिलहाल कंपनी पे लोन देखो 9,700 करोड़ का है अभी मार्च 2022 के मुकाबले, और रिजर्व कंपनी के पास रिजर्व में पैसे ही नहीं है, यहाँ पर माइनस में है, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है। और कंपनी के पास यहाँ पर देखो सेल नहीं है, लेकिन उसके मुकाबले अगर देखा जाए तो कर्जा ज़्यादा है। 9,700 करोड़ कहाँ से पे करेगी अगर कंपनी का 29 करोड़ का सेल हो रहा है तो, यानी कंपनी देखो कंप्लीटली घाटे में चल रही है, बहुत ज़्यादा घाटा है, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो देखो प्रमोटर ने पूरा माल बेचते हुए आई है, जस्ट अभी प्रमोटर के पास 2.31% बचा है और बाकी पूरा माल ले लिया है। और फॉरेन के इन्वेस्टर का भी थोड़ा बहुत पैसा लगा है एक प्रतिशत, एक प्रतिशत यानी इसमें कुछ भी नहीं होता, काफी कम है। यहाँ पर S B D R portfolio emerging market E T F इसका पैसा लगा हुआ है, ये जून क्वार्टर से लगा हुआ है, ठीक है। और डी आईज में यहाँ पर देख सकते हो, डी आईज में यहाँ पर ये जो है कुछ बैंक ऑफ बड़ौदा, मतलब ये डी आईज का अगर देखा जाए तो डी आईज में यहाँ पर बैंक अगर लोन देती है तो बैंक के पास भी शेयर्स गिरवी रहते हैं तो बैंक भी ऑटोमेटिकली ऑनर बनी जाती है, शेयर्स मिल ही जाते हैं, ठीक है। और ये बाकी जो भी पब्लिक में जिनका बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट है उनका यहाँ पर नाम आ जाता है। तो फिलहाल यहाँ पर जो भी है हम देख रहे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा पब्लिक के पास ही शेयर्स है। ऐसे पेनी स्टॉक सबसे ज़्यादा पब्लिक के पास ही होते हैं क्योंकि उनके सपने काफ़ी बड़े हो जाते हैं कि ये स्टॉक कभी ज़िंदगी में रिटर्न रिवर्स मारे, इसका कर्जा कोई चुकाए, इसके साथ कोई जुड़ जाए तो जिसकी वजह से किस्मत बदल सकती है। तो ये सोच के बहुत सारे लोग ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं। लेकिन मेरा यहाँ पर इन्वेस्टमेंट काफ़ी पुराना है तो मैंने इसको देखो, मेरे पास भी काफ़ी ज़्यादा वो टाइम पे एक टाइम पे शेयर हुआ करते थे, मैं हर टाइप के इन्वेस्टमेंट करता हूँ, हर टाइप के शेयर्स में पैसा लगाता हूँ, लेकिन इसमें कितना लगाया ये मैं आगे बता देता हूँ। तो फिलहाल देखो ये स्टॉक को अगर किसी ने यहाँ पर दिखा देता हूँ मैक्स के रिटर्न में, मैक्स के रिटर्न में यहाँ पर देख सकते हो ये 91.83% ये गिर चुका है, यानी काफी ज्यादा गिरा है। लेकिन एक टाइम पे ये 405 रुपए का था 2000 के टाइम पे। देखो 405 रुपए का शेयर का क्या बुरा हाल हो सकता है। जो लोग बोलते हैं कि स्पीड में जो शेयर भागता है वो उनको ज्यादा पसंद होता है, और यहाँ पर उसी जितनी स्पीड से वो शेयर भागता है उतनी स्पीड से गिरावट होने के भी चांसेस ज्यादा होते हैं। जितनी स्पीड से वो गिरा भी, फिर उसके बाद जब फिर से स्पीड में बढ़ा, फिर से वही उसने हिस्ट्री रिपीट किया, तो जब जब ये बढ़ा है उसी स्पीड में ये गिरा भी है, ठीक है। तो ये है इसके बारे में। और यहाँ पर मैं मेरे शीट में भी जस्ट थोड़ा इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। देखो आज के दिन मार्केट जो बढ़ा है थोड़ा पॉजिटिव था और ये शेयर भी पॉजिटिव था, इस वजह से हम बात कर रहे हैं। और ये आज के दिन में थोड़ा अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन इसमें मेरी यहाँ पर बाइंग प्राइस क्या है वो मैं दिखा देता हूँ। और देखो निफ्टी में अगर आप 24 साल से इन्वेस्टर रहते तो आप यानी वन लाख रुपीस भी डालते तो आज आपको प्रॉफिट होता उन्नीस लाख चौबीस हजार करोड़ का, तो उन्नीस लाख चौबीस हजार का, ठीक है, चौबीस करोड़ नहीं है यहाँ पर, उन्नीस लाख चौबीस हजार का प्रॉफिट होता अगर एक लाख पे। करोड़ों डालते तो करोड़ों में ही प्रॉफिट होता, लेकिन यहाँ पर लाख रुपए की बात हो रही है तो जस्ट वन लाख डालने की भी हिम्मत होनी चाहिए, ठीक है। तो निफ्टी के बारे में, ठीक है, निफ्टी में इंडेक्स काफी सेफ होता है क्योंकि इंडेक्स डाइवर्सिफाइड होता है, तो फिर भी अगर निफ्टी का इंडेक्स काफी अच्छे रिटर्न देता है, तेरह प्रतिशत सालाना रिटर्न देते आ रहा है चौबीस साल से, ये काफी अच्छे सी ए जी आर मुझे नजर आ रहे हैं ये अगर निफ्टी में अगर किसी को जाना है तो, ठीक है। और rolta में अगर इन्वेस्ट करते तो rolta देखो यहाँ पर मेरी इन्वेस्टमेंट प्राइस यहाँ पर एट पॉइंट डबल वन का एवरेज प्राइस है मेरा, ठीक है, तो एट पॉइंट वन वन का है और मेरे रिटर्न्स यहाँ पर सबसे ज़्यादा गिरने वाला स्टॉक मेरे Portfolio का यही है, ठीक है। यहाँ पर मनी वाइज ज़्यादा लॉस नहीं है, लेकिन यहाँ पर परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा लॉस यही दिखाता है क्योंकि यहाँ पर ये पेनी स्टॉक भी है और यहाँ पर इसका जो भाव है यहाँ पर एट पॉइंट डबल वन का है और इसका भाव अभी चल रहा है यहाँ पर टू पॉइंट नाइन वन, ठीक है। तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा ये लॉस में मुझे नज़र आता है। और यहाँ पर इसका टारगेट अगर देखा जाए तो मैंने इसको 9.81 का रखा था, बीच में ये 9 के ऊपर भी चला गया था, लेकिन मेरा टारगेट अचीव नहीं किया था इस वजह से इसमें, नहीं तो मैं इसमें से कब का निकल भी जाता, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ज़्यादा इसमें होल्डिंग नहीं किया, ज़्यादा इसमें इन्वेस्टमेंट भी नहीं किया है, जस्ट मेरा आधा प्रतिशत से भी कम है, जीरो पॉइंट फोर फोर प्रतिशत मेरे Portfolio का उसमें पैसा लगा है, लेकिन आधा टक्के से भी कम वहां पर पैसा लगा है। यानी मेरा अगर ये कंपनी डूब भी जाती है तो जस्ट लगभग आधे परसेंट के आसपास का मुझे लॉस होगा, मेरे Portfolio का आधा परसेंट वहां से चला जाएगा, लेकिन वो कहीं से भी कवर हो सकता है। तो इस वजह से मैं ये स्टॉक के अंदर ज़्यादा रिस्क लेता भी नहीं हूँ। ऐसे पेनी स्टॉक में देखो काफ़ी कम यहाँ पर इन्वेस्टमेंट होती है, ठीक है, Portfolio का काफ़ी कम हिस्सा मैं उसमें डाल देता हूँ, ठीक है। लेकिन ये पहले की बात है, काफ़ी पुरानी। अभी तो रिसेंटली मैं ऐसे स्टॉक चूज भी नहीं करता, ऐसे सेलेक्ट भी नहीं करता, क्योंकि जिसके फंडामेंटल सही नहीं है उसमें मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। लेकिन यहाँ पर ये स्टॉक पहले से लिया है और मुझे लॉस लेने की आदत नहीं है, मुझे लॉस बुक करने की आदत नहीं है। लॉस यहाँ पर दिखता भी रहेगा लेकिन बुक मैं नहीं करता, जब तक वो प्रॉफिट में कन्वर्ट नहीं होता तब तक, या कंपनी बंद नहीं होती तब तक मुझे लॉस यहाँ से लेना नहीं है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर मैं वेट करते रह सकता हूँ और उसमें देख सकता हूँ, मैं ऑब्जर्व कर सकता हूँ, सीख सकता हूँ, मेरा कोई बड़ा यहाँ पर नुकसान करके कंपनी जाएगी नहीं, ठीक है, या तो सिखा के जाएगी या फिर प्रॉफिट देके जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल है। तो ये स्टॉक यहाँ पर देख सकते हो, अभी यहाँ पर जस्ट 64% गिरा है, लेकिन फिर भी 64% गिरा है, लेकिन मेरा टारगेट आने के लिए इसको 237% बढ़ना पड़ेगा। तो इसीलिए जितना शेयर गिरता है, ठीक है, दिखता वो कम गिरा है, लेकिन अगर आप टारगेट रखते हो या आप उसको आ, सोचते हो कि वो आपके प्राइस तक आए तो उसको काफी ज्यादा बढ़ना पड़ता है। तो 237% रिटर्न इसको देना पड़ेगा, तब जाके ये मेरे प्राइस पे आएगा या मेरे प्राइस के ऊपर ये टारगेट मुझे देगा। तो इसीलिए कभी भी ज़्यादा गिरावट होती है तो मैं एवरेज करता हूँ, लेकिन ये स्टॉक में ज़्यादा एवरेजिंग नहीं करता क्योंकि ऑलरेडी ये काफ़ी पेनी स्टॉक है। अगर जब बढ़े तो काफ़ी अच्छे बढ़ के ये काफ़ी स्पीड में कभी-कभी ऐसे स्टॉक सर्किट मारते हैं, कुछ अच्छी थोड़ी भी थोड़ी भी अच्छी न्यूज़ आ गई या कोई भी चीज़ पॉजिटिव थोड़ा भी इसके बारे में आ गया तो ये सर्किट मार मार के ये टारगेट आराम से अचीव कर लेते हैं। अगर नहीं होता है तो आज नहीं तो कल उसमें थोड़ा बहुत अच्छी मूवमेंट आने की उम्मीद होती है। देखो ये इसका हाई 6.9 फाइव तक भी गया था, ठीक है। तो ये एक साल का हाई है और वहाँ से एक साल में ये काफ़ी ज़्यादा गिरा है, बावन फिफ्टी एट प्रतिशत गिरा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे और थोड़ा कम कर पाया तो इसका यहाँ पर एक प्रतिशत के कम ही इसमें मुझे इन्वेस्टमेंट रखना है, इस वजह से मैं इसमें ज़्यादा क्वांटिटीज़ और ज़्यादा क्वांटिटीज़ नहीं, फिर भी थोड़ी बहुत क्वांटिटीज़ खरीद के यहाँ पर एवरेजिंग प्राइस और थोड़ा कम लाऊंगा और इसके यहाँ पर रिटर्न्स जितने जल्दी हो उससे निकल के यहाँ से और आपको भी ये प्रॉफिट निकाल के दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ये स्टॉक में देखो आप 24 साल से अगर इन्वेस्टेड रहते तो आपको 92% का लॉस होता है, यानी आपका एक लाख रुपए का वैल्यू आठ हज़ार हो जाता, आठ हज़ार एक सौ सत्तर, यानी ये नौ प्रतिशत या लगभग दस प्रतिशत के आसपास आपको हर साल लॉस देता। तो ये ये होता है Share Market, ये होती है रियलिटी कि कोई अच्छा स्टॉक का बुरा हाल हो सकता है। यहाँ पर 400 का भी मैंने प्राइस दिखाया था कि एक टाइम पे ये 400 रुपए में था। तो जो लोग ओवर कॉन्फिडेंस होते हैं किसी भी स्टॉक में एकदम से ज़्यादा पैसा लगाते हैं, तो उनके लिए है कि ये चीज़ पता होना ज़रूरी है कि आप किसी भी स्टॉक में पैसा लगा रहे हो, ओवर कॉन्फिडेंस से बातें करते हो, तो इसका मतलब है आज नहीं तो कल आप डूबोगे ज़रूर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको रिस्क भी लेना है तो एक लिमिटेड रिस्क लेना चाहिए लाइफ में। अगर किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करते हो वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा नहीं लगाना चाहिए। आपका Portfolio चाहे पाँच लाख का हो, दस लाख का हो, बीस लाख का हो, पचास लाख का भी हो, तो उसमें से कितना प्रतिशत आपको लॉस ये स्टॉक में ले सकते हो, ठीक है। लॉस, पहले लॉस का सोचो कि कितना लॉस आप लेने की ताकत रखते हो ये स्टॉक अगर डूब जाता है या कंपनी बंद हो जाती है तो, ठीक है, क्योंकि मार्केट में कुछ भी हो सकता है। तो लॉस पहले डिसाइड करो, फिर बाद में प्रॉफिट आराम से हो ही सकता है, ठीक है। आज नहीं तो कल प्रॉफिट हो ही जाएगा अगर आप आप में पेशेंस है तो। यहाँ पर मैं पेशेंस से काम लेता हूँ, इसीलिए काफ़ी ज़्यादा स्टॉक में आज भी प्रॉफिट चल रहा है। अगर और मुझे अभी ये अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है क्योंकि मार्केट काफ़ी टाइम से गिरावट में पूरे एक साल से इस मार्केट ने कुछ अच्छा परफॉर्म किया नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक साल से यहाँ पर अभी भी डाउन में है, बावन वीक हाई से यहाँ पर अभी भी ये डाउन पे चल रहा है मार्केट, लेकिन इसने लो से काफी अच्छी रिकवरी मारी है मार्केट ने 18% के ऊपर। तो इस वजह से यहाँ पर ये स्टॉक में अभी भी मैं होल्ड कर रहा हूँ और बहुत सारे स्टॉक में अभी भी मैंने प्रॉफिट लिए हैं, तो इसी तरीके के प्रॉफिट ये स्टॉक में से भी लेने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर और मेरे यहाँ पर ये अभी जो स्टॉक में देखो सबसे नीचे यही है rolta india, सबसे ज़्यादा लॉस देने वाला 64%। उसके बाद यहाँ पर ये है, ठीक है। तो उसके बाद है एशियन ग्रेनिटो जो काफ़ी ज़्यादा एक टाइम पे अच्छे भाव पे था, अभी वो काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है। एच डी I L, इसमें भी बहुत कम पैसा लगा है, ये भी आधा प्रतिशत से भी कम पैसा इसमें लगा है, ठीक है। और इसमें भी पचास प्रतिशत चल रहा है एच डी I L, ये भी पेनी स्टॉक है, ये देखो चार रुपए का, ये दो रुपए का, लेकिन ये जो एशियन ग्रेनिटो ये पेनी स्टॉक है नहीं, लेकिन यहाँ पर फिर भी अच्छा खासा इसके अंदर भी इन्वेस्टमेंट है। और बाकी स्टॉक जो है यहाँ पर देख सकते हो ये दस दस बारह बारह पंद्रह पंद्रह प्रतिशत जो गिरावट में है, ये एक सडनली अच्छी कोई मूवमेंट आ जाए, अच्छा मार्केट चलना चालू हो जाए तो ये पूरे के पूरे ये स्टॉक फटाफट पॉजिटिव में आ जाएंगे। उससे अच्छे बाकी कुछ देखो, कुछ स्टॉक पेनी स्टॉक होके भी काफ़ी अच्छे रिटर्न यहाँ पर मेरे Portfolio में दे रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर ये देख सकते हो, ये तो फ्री का शेयर है, जस्ट यहाँ पर वन रुपीज़ डाला है मैंने। ये एस पी टी एल मुझे सिंटेक्स प्लास्टिक सिंटेक्स इंडस्ट्रीज पे मिला हुआ है, ठीक है, तो उसकी सब्सिडरी कंपनी का ये फ्री का स्टॉक मिले थे, तो उस वजह से उसमें जो रिटर्न चल रही है ये कंप्लीट फ्री के रिटर्न है। और मीडिया मैट्रिक्स देखो, ये भी एक टाइम पे पेनी स्टॉक यानी चार चार साढ़े चार रुपये पे खरीदा हुआ बारह तेरह रुपये हो गया है, तो या यानी ये स्टॉक ने भी काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए। जीएमआर इंफ्रा ये भी तेरह रुपये का एक टाइम पे शेयर था, अभी अच्छा खासा थर्टी नाइन फोर्टी तक यहाँ पर गया है, तो ये भी अच्छे रिटर्न दे रहा है। जिंदाल सौ यहाँ पर देखो सिक्सटी वन का प्राइस था, तो ऐसे स्टॉक भी मैं खरीदते रहता हूँ, ठीक है। ओसवाल ग्रीन टेक, तो कुछ कुछ ऐसे स्टॉक होते हैं जो काफ़ी अच्छे रिटर्न दे देते हैं, ठीक है। तो ऐसे छोटे स्टॉक भी काफ़ी अच्छे रिटर्न देते हैं, लेकिन उसमें एक लिमिट में ही इन्वेस्ट करना चाहिए क्योंकि वो काफ़ी वोलेटाइल भी होते हैं, कभी देते तो अच्छे रिटर्न देते नहीं तो पूरा यहाँ से आपका पैसा ले भी सकते हैं, ठीक है। तो बड़े भी प्राइस के स्टॉक में खरीदता हूँ, जैसे यहाँ पर ढाई हज़ार का एक स्टॉक है, तीन साढ़े तीन हज़ार के भी स्टॉक में खरीदता हूँ। तो इस टाइप के स्टॉक खरीद के वहाँ से प्रॉफिट लेना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि इसमें काफ़ी टाइम लगता है, इसमें वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती नहीं है, ठीक है। तो रिटर्न्स जल्दी मिलते नहीं है, तो फिर भी यहाँ पर इन्वेस्टेड सेफ सेफ्टी के लिए यहाँ पर अच्छे अच्छे स्टॉक भी लेके रखना ज़रूरी होता है। जितना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाइड हो वो तो उतना अच्छा होता है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी अच्छे यहाँ पर रिटर्न्स तो चल रहे हैं, लेकिन बाकी जो स्टॉक यहाँ पर थोड़े थोड़े हल्के यहाँ पर डाउन में नजर आ रहे हैं, वो आज नहीं तो कल काफ़ी अच्छे रिटर्न यहाँ से निकाल के दिखाएंगे, ठीक है। तो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करना ज़रूरी है, लाइक्स और कमेंट भी अच्छे किया करो, ठीक है। तो फिलहाल इसी तरीके की इन्फॉर्मेशन, रियल इन्फॉर्मेशन मिलेगी। यहाँ पर कोई चैनल पे बढ़ा चढ़ा के किसी भी शेयर के बारे में या किसी चीज़ के बारे में बढ़ा के चीज़ें नहीं बताई जाएगी, जो है रियलिटी यहाँ ये चैनल पे देखने मिलेगी। और जितने भी स्टॉक में से प्रॉफिट लिया है यहाँ पर मैंने तो हर एक वीडियो में डाला हुआ है, सभी स्टॉक के वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे, जिसमें से कुछ स्टॉक अगर बाकी बच गए रहेंगे तो उनके वीडियो आ जाएंगे, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा स्टॉक यहाँ पर उनके एक्सपीरियंस है, उनमें से प्रॉफिट लिया हुआ है और ये जस्ट रिकॉर्ड के लिए वीडियो होते हैं, कोई आपसे उम्मीदें ज़्यादा होती नहीं है, ठीक है। तो ये रिकॉर्ड एक रहेगा और आपको कुछ ना कुछ सीखने मिलेगा ये चैनल से, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करो, शेयर करो दोस्तों के साथ, और कुछ कमेंट में भी अगर आपको लगता है सही कुछ चीज़ें बतानी है या कुछ पूछना है तो आप आराम से कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो, ठीक है। तो thank you very much for watching my video, thank you, bye bye.